Hi welcome to my channel. इस वीडियो में समझेंगे six shortcut rules to find the square of a number. Okay, तो स्टार्ट करते हैं rule number one. Rule number one, इसका नाम है Column Method. Column Method आपने ये पढ़ा होगा ही, लेकिन हम यहाँ पर इसका शॉर्टर वर्जन, शॉर्टर वर्जन मतलब कि शॉर्टकट वर्जन जो है हम समझेंगे। तो हमने यहाँ पर दो नंबर ले लिया ऑलरेडी और उनका square भी लिख लिया है ताकि हम मैच कर सकें कि हमारा आंसर जो करेक्ट आया है या नहीं। चलिए, तो हमारा रूल क्या कहता है ये देखिए, 57 जो नंबर है इसका square करना है, ठीक है। तो ये जो 5 है उसको मान लीजिए ए और 7 को मान लीजिए बी। हमारा रूल यही कहता है कि किसी, पहले मतलब टेंस प्लेस के डिजिट को मान लीजिए ए और वंस प्लेस के डिजिट को मान लीजिए बी। उसके बाद हम तीन चीजें निकालेंगे। पहली चीज ए square, उसके बाद निकालेंगे टू ए बी, उसके बाद निकालेंगे बी square, और इसके बाद इसकी वैल्यू निकालने के बाद हमारा आंसर तुरंत आ जाएगा। कैसे? ठीक है, सेवन का square पहले निकालिए, फोर्टी नाइन रख दीजिए यहाँ पर। अब यहाँ पर करना है two A B. Two A B करने का मतलब क्या, दोनों को मल्टीप्लाई करिए और टू से मल्टीप्लाई कर लीजिए। तो फाइव सेवन जा, फाइव सेवन जा, मतलब कि ये करना है आपको two into five into seven करना है एक्चुअली। ये क्या आएगा बताइए, फाइव टू जा टेन और फाइव टू टेन हो जाएगा और सेवेंटी हो जाएगा मतलब। उसके बाद ए square निकाल लीजिए, फाइव का square मीन्स ट्वेंटी फाइव। अब ये निकालने के बाद, ये तीनों नंबर निकालने के बाद, मतलब ये नंबर, ये नंबर और ये नंबर, ये निकालने के बाद क्या करना है, इस नंबर का पहला डिजिट मतलब यूनिट स्पेस का डिजिट बस रख लीजिए आंसर में, और जो फोर है उसको ला करके इसमें ऐड कर लीजिए, मीन्स प्लस फोर कर लीजिए, क्या मिलेगा, ये हो जाएगा सेवेंटी फोर। सेवेंटी फोर का फोर जो है यहाँ पे ले लीजिए। उसके बाद अब जो सेवन बचा है, सेवन को लाकर के इसमें ऐड कर लीजिए, तो ट्वेंटी फाइव प्लस सेवन कितना हो जाएगा, ये मिल जाएगा आपका थर्टी टू। तो ये हो जाएगा थर्टी टू। देखिए यहाँ पर thirty two four nine, right, एकदम करेक्ट आंसर। तो मतलब सिंपल है, जैसे हम इसके बता अब बताते हैं आपको नाइन्टी सिक्स क्या कैसे करेंगे। इसे नाइन सिक्स लिख लीजिए, एक को मान लीजिए ए, एक को मान लीजिए बी। तो यहाँ पर बी का square करके निकालिए और उसके बाद बीच में निकालिए टू ए बी करके और यहाँ पर निकालिए ए square. तो यहाँ पर यदि बी square पहले करेंगे तो मिलेगा हमें thirty six, two A B करेंगे तो क्या मिलेगा Two into nine into six, right. और नाइन का स्क्वायर क्या हो जाएगा, एट्टी वन, आपको पता ही है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मल्टीप्लाई कर लीजिए तो सिक्स टू जा क्या हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा, ट्वेल्व नाइन जा वन हंड्रेड एट, ठीक है। हम स्टार्ट करेंगे इधर से, तो ये जो इस नंबर का यूनिट्स प्लेस का डिजिट है वो आंसर में आ जाएगा सिक्स। अब जो थ्री बचा है इसको हम कैरी ओवर लेकर के इसमें ऐड कर लेंगे, मतलब कि प्लस थ्री कर लेंगे इस पूरे नंबर में। कितना आ जाएगा, एट थ्री कितना होगा, इलेवन का वन और वन इसमें ऐड हो जाएगा वन वन, मतलब कि अब ये बन गया नया नंबर। अब नए नंबर का ये जो यूनिट्स प्लेस का डिजिट है यही आंसर में होगा, मतलब ये वाला नंबर जो है आंसर में ले लीजिए, और जो ग्यारह बचा हुआ है इसको भेज दीजिए इधर, मतलब कि इसमें ऐड कर दीजिए एट्टी वन में, कितना मिल जाएगा यहाँ पे, टू मिल जाएगा और एट वन नाइन मिल जाएगा, नाइन्टी टू। अब इसको इधर तो ले, ले नहीं जा सकते कुछ भी, तो नाइन्टी टू का नाइन्टी टू यहाँ पर क्या करिए रख दीजिए, ये आपका आंसर हो गया। मतलब कि केवल सिंपल यही चीज़ करना है, ए स्क्वायर निकालना है, टू ए बी निकालना है और बी स्क्वायर निकालना है। मतलब यहाँ पे Column Method बोलते हैं इसलिए क्योंकि ये दो कॉलम में, तीन कॉलम में होता है, एक कॉलम ये, एक कॉलम ये, एक कॉलम ये, इसलिए बोलते हैं इसको Column Method. चलिए अब स्टार्ट करते हैं rule number two. Okay, rule number two, rule number two, इसका नाम है क्रॉस multiplication. क्रॉस multiplication, और इस मेथड का यूज करके हम किसी भी किसी भी नंबर का स्क्वायर निकाल सकते हैं, क्रॉस multiplication. तो यहाँ पे 57 है, 57 का स्क्वायर निकालना है, ठीक है। तो क्या करिए, आप जो है 57 और 57 को एक दूसरे के ऊपर लिख दीजिए, थोड़ा सा हम स्पेस देकर लिखेंगे ताकि हमें समझ में आ जाए। फाइव सेवन और यहाँ लिख लेते हैं फाइव सेवन। पहले पहले करना क्या है, देखिए क्रॉस multiplication कैसे करते हैं। पहले पहले जो ये यूनिट्स प्लेस के डिजिट हैं इनमें जो है multiplication कर लेंगे, मतलब सेवन सेवन कितना आएगा, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन का नाइन लिखेंगे, फोर कैरी ओवर को यहाँ रख देंगे, ठीक है, फोर कैरी ओवर यहाँ रख देंगे। उसके बाद अब देखिए क्या करना है, इसमें मल्टीप्लाई करके हो गया, अब फोर कैरी ओवर हो गया, अब इधर मल्टीप्लाई करिए और इधर मल्टीप्लाई करिए और अलग अलग वैल्यू निकाल लीजिए। मतलब कि फाइव सेवन जा कितना हो जाएगा, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, थर्टी फाइव और इधर मल्टीप्लाई करिए फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, थर्टी फाइव, दोनों को ऐड कर दीजिए, कितना आएगा सेवेंटी। सेवेंटी में ये फोर ऐड कर लीजिए जो कैरी ओवर आया था, तो मिल जाएगा सेवेंटी फोर। सेवेंटी फोर का फोर रख लीजिए और जो सेवन है उसको यहाँ रख लीजिए। उसके बाद इस फाइव फाइव को मल्टीप्लाई करिए और जो भी आता है उसमें ये कैरी ओवर सेवन जो है ऐड कर दीजिए, मतलब कि फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव और सेवन थर्टी टू।
तो एक्चुअली क्रॉस multiplication जो है और और ज़्यादा शॉर्टकट वर्जन है Column Method का, ठीक है। तो ये आ जाता है thirty thirty two hundred forty nine, ठीक है। वैसे ही हम निकालेंगे नाइन्टी सिक्स का भी, आपको दिखा देते हैं नाइन्टी सिक्स स्क्वायर का भी। यहाँ लिखेंगे नाइन्टी सिक्स, उसके बाद लिखेंगे नीचे नाइन्टी सिक्स। पहले इन दोनों को मल्टीप्लाई करिए, सिक्स सिक्स कितना हो जाएगा, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स का सिक्स लिखिए और थ्री करिए पर यहाँ लिखिए। उसके बाद से क्रॉस मल्टीप्लाई करिए इधर और इधर, तो नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर में ऐड कर दीजिए इधर से क्रॉस मल्टीप्लाई करके, नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर, कितना आएगा, ये आ जाएगा one hundred eight, right, four four eight हो जाएगा और फाइव फाइव टेन हो जाएगा। अब जो वन हंड्रेड एट में जो कैरी ओवर थ्री है वो ऐड कर दीजिए, मिल जाएगा one hundred eleven. One hundred eleven का वन रखिए और इलेवन जो है कैरी ओवर हो गया यहाँ पे। उसके बाद से अब इधर मल्टीप्लाई करिए, मतलब नाइन नाइन में। पहले पहले क्या करना है, सिक्स सिक्स में करना है, उसके बाद से नाइन सिक्स नाइन सिक्स में करना है, उसके बाद से नाइन नाइन में करना है, ऐसे। तो नाइन नाइन जा एट्टी वन, एट्टी वन में इलेवन ऐड कर दीजिए, तो एट्टी वन में इलेवन ऐड करेंगे तो मिलेगा टू और यहाँ पे मिल जाएगा नाइन, मीन्स नाइन्टी टू। देखिए आपका आंसर आ गया ऐसा nine thousand two hundred sixteen. तो ये है आपका क्रॉस multiplication, किसी भी दो नंबर का हम कर सकते हैं सिंपल तरीके से, ओके। तो इस, इसमें क्या करना है आपको, बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करना है, तभी आप इसमें पारंगत हो पाएंगे, ओके। तो अब हम पढ़ेंगे next rule. Okay, now the rule number three, when number is in the form A five, यदि नंबर जो है इस फॉर्म का होगा, मतलब कि यूनिट्स प्लेस पर फाइव हो और उसके पहले कोई डिजिट हो, तो कैसे स्क्वायर करेंगे इसका। जैसे कि sixty five, eighty five, ninety five, ठीक है, थर्टी फाइव, ट्वेंटी फाइव, फिफ्टीन, इन सभी का स्क्वायर कैसे करेंगे, तो हम यहाँ पर बताते हैं आपको। तरीका ये है कि यदि हमारे पास ए एक डिजिट है और फिर फाइव है, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि दो डिजिट्स हो, ठीक है, ऐसा भी हो सकता है कि ए बी हो और फिर फाइव हो, तो इसका यदि स्क्वायर करना हो या फिर इसका स्क्वायर करना हो, दोनों का सेम तरीके से करेंगे। क्या तरीका है, जो भी फाइव को छोड़ करके जो भी यहाँ पर डिजिट रहेगा या नंबर रहेगा, उसका पहले हम क्या करेंगे, उसमें मल्टीप्लाई कर लेंगे, उसी में एक ऐड करके, मतलब a into a plus one कर लेंगे। और जो भी आएगा, जो भी आएगा, ये नंबर कुछ आएगा कुछ ना कुछ मल्टीप्लाई करने पर, और जो भी ये नंबर आएगा तुरंत उसके आगे बस ट्वेंटी फाइव लिख देंगे। ट्वेंटी फाइव क्या है, फाइव का स्क्वायर। क्लियर? मतलब कि एग्जाम्पल से स्टार्ट करते हैं। जैसे हमारे पास सिक्सटी फाइव है, सिक्सटी फाइव है, इसका स्क्वायर करना है तो बस क्या करिए कि सिक्स का, ये जो सिक्स है, सिक्स में मल्टीप्लाई कर दीजिए सिक्स में एक ऐड करके, मतलब कि सिक्स में मल्टीप्लाई कर दीजिए सेवन से, सिक्स सेवन जा फोर्टी टू हो जाएगा।
फोर्टी टू हो जाएगा ना। अब फोर्टी टू हो जाएगा तो फोर्टी टू के आगे बस लिख दीजिए ट्वेंटी फाइव, ठीक है, फोर्टी टू के जस्ट आगे ट्वेंटी फाइव लिख दीजिए, तो ये आपका नंबर आ गया। देखिए फोर टू टू फाइव। यदि आपको एटी फाइव के square करना है, एटी फाइव का square करना है, देखिए एट में मल्टीप्लाई कर दीजिए, एट में एक बढ़ा करके, मतलब नाइन से, और जो आता है क्या आएगा, एट नाइन जा सेवेंटी टू, उसके आगे जो है ट्वेंटी फाइव लिख दीजिए, केवल उसके आगे ट्वेंटी फाइव लिखना है, मतलब फाइव का square लिखना है, तो आपका आ जाएगा देखिए seven thousand two hundred twenty five. यदि आपको नाइन्टी फाइव का square निकालना है तो इसमें भी यही वही काम करना है, मतलब नाइन में मल्टीप्लाई करिए, क्या करिए, नाइन में मल्टीप्लाई करिए टेन से, क्योंकि एक बढ़ा करके, ठीक है, और ये मिल जाएगा आपको नाइन्टी, उसके आगे जो है ट्वेंटी फाइव लिख दीजिए। ग्रेट, तो ये नंबर हो गया आपका square. तो मतलब आपको ये square नहीं करना है यहाँ पर, यहाँ पर इक्वल टू नहीं लगाना, खैर यहाँ पर is equal to हमने गलत ये लिख दिया क्योंकि ये सब इक्वल थोड़े हैं एक दूसरे के। तो खैर हम डायरेक्टली मतलब ये समझेंगे कि यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, ऐसे सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है, मतलब इतना बराबर ये कर लिए हम सॉल्व और ये कर लिए, तो हमारा ये आ गया। जैसे कि अब हम लेते हैं थ्री डिजिट का नंबर इस तरह का, तो मान लीजिए लेते हैं वन जीरो फाइव ऐसा नंबर, तो इसमें भी वैसे ही करना है। क्या करना है, टेन जो है ना, टेन, टेन में मल्टीप्लाई कर लीजिए एक बढ़ा करके, कितना आएगा, ये आएगा वन हंड्रेड टेन, और उसके आगे क्या करिए ट्वेंटी फाइव लगा दीजिए, this is your number. यही हो गया। वन हंड्रेड फाइव का square क्या होता है, इतना होता है eleven thousand twenty five. Okay, अब मान लीजिए दे दिया आपका कि इलेवन मानी कि वन हंड्रेड फिफ्टीन आ गया, इसका आपको निकालना है square, तो क्या होगा, देखिए पहले क्या करिए कि इलेवन मल्टीप्लाई कर लीजिए ट्वेल्व से, इलेवन में एक बढ़ा करके मल्टीप्लाई कर लीजिए, तो इलेवन ट्वेल्व कितना होता है, इलेवन वन जा इलेवन, चलो इलेवन टू जा टू टू टू, टू बचा, इलेवन वन जा इलेवन और, और टू थर्टीन हो जाएगा, थर्टीन का थ्री हो जाएगा और one, one hundred thirty two आएगा, मतलब कि वन थर्टी टू के आगे जो है बस ट्वेंटी फाइव बढ़ा दीजिए, ये हो गया आपका नंबर, इसका square. तो मतलब ये सिंपल मेथड है, सब पे लागू होता है, ठीक है। बस आपको क्या करना है कि फाइव को छोड़ करके जो नंबर बना हुआ है उसमें एक बढ़ा कर मल्टीप्लाई कर दीजिए और जो नंबर आता है उसके आगे ट्वेंटी फाइव लिख दीजिए, दैट्स इट. जैसे कि मान लीजिए आपको करना है थर्टी फाइव का, तो बस क्या करिए थ्री के आगे एक बढ़ा दीजिए, फोर हो जाएगा, फोर थ्री ट्वेल्व, ट्वेल्व और ट्वेंटी फाइव लिख दीजिए आगे, इसका क्या हो गया, square हो गया ये। ग्रेट, तो समझ चुके हैं ये रूल नंबर थ्री। अब चलते हैं रूल नंबर फोर पर। ओके, रूल नंबर फोर, When the number is in the form 5a means a जो है यूनिट्स प्लेस का डिजिट है और 5 जो है टेंस प्लेस का। मतलब टेंस प्लेस पर 5 हो और उसके बाद एक रैंडम नंबर हो वन से लेकर के या फिर ज़ीरो से लेकर के नाइन तक। जैसे कि 56 का square करेंगे, कैसे करेंगे? 58 का square करना हो तो कैसे फास्ट करेंगे? 59 का square करना हो तो कैसे करेंगे? ठीक है? तो इस तरह का नंबर हो तो कैसे करेंगे? तो हमें क्या करना है, यहाँ पे रूल ये है कि यदि फाइव फिफ्टी सिक्स है और उसका square करना है तो करना क्या है, देखिए समझिएगा। पहले फाइव का square कर लीजिए और यहाँ लिख लीजिए, ठीक है? फाइव का square क्या होगा? ट्वेंटी फाइव और इसमें सिक्स ऐड कर दीजिए। क्या करिए? सिक्स ऐड कर दीजिए। अब इन दोनों में से जो भी आएगा उसमें हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर लीजिए। उसके बाद फिर प्लस कर दीजिए सिक्स का square, बस ये आपका आंसर है। मतलब कितना आ जाएगा? ट्वेंटी फाइव प्लस सिक्स कितना हो जाएगा? थर्टी वन। थर्टी वन में क्या करेंगे? ज़ीरो ज़ीरो बढ़ा देंगे बस यहाँ पर। ये मल्टीप्लाई करने का हंड्रेड से मतलब क्या है? ज़ीरो ज़ीरो बढ़ा दीजिए। प्लस सिक्स का square कितना होगा? थर्टी सिक्स होगा। थर्टी सिक्स जब ऐड करेंगे इसमें तो थर्टी सिक्स ऐड करते हैं किसी में तो क्या होता है? यहाँ देखिए ज़ीरो ज़ीरो दोनों है तो थर्टी सिक्स तो थर्टी यहाँ पर आ जाएगा, थर्टी सिक्स आ जाएगा बस यहाँ पे। मतलब थ्री सिक्स यहाँ पे हो जाएगा और यहाँ हो जाएगा थ्री वन। देखिए आ गया थ्री वन थ्री सिक्स। चलिए अब करते हैं सेकेंड फिफ्टी एट। फिफ्टी एट का square करना है तो क्या करना है, पहले फाइव क्या करिए, square कर दीजिए, मतलब पच्चीस, उसमें एट ऐड कर दीजिए, प्लस एट। उसके बाद ये जो भी आएगा उसमें हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर लीजिएगा, फिर प्लस कर देंगे इस एट का square करके, मतलब कि एट एट जा सिक्सटी सिक्सटी फोर, यहाँ पर ऐड करेंगे सिक्सटी फोर। ठीक है, यहाँ पे आ गए थे, यहाँ पर सिक्स का square करके ऐड किए थे, वैसे यहाँ पर एट का square करके ऐड कर देंगे, लेकिन ये करना पड़ेगा आपको, पहले फाइव का square करिए ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव में एट ऐड कर दीजिए, प्लस इंटू कर दीजिए हंड्रेड। तो ये बताइए ट्वेंटी फाइव प्लस एट कितना होगा, ट्वेंटी फाइव प्लस एट होगा थर्टी थ्री, और जीरो जो बढ़ा देंगे यहाँ पर प्लस सिक्सटी फोर। अब थर्टी थ्री हंड्रेड में यदि सिक्सटी फोर ऐड करेंगे तो मिलेगा थर्टी थ्री सिक्स फोर, आपका आंसर मिल गया यहाँ पे। अब यहाँ पे करते हैं लास्ट फिफ्टी नाइन, फिफ्टी नाइन का करना हो तो क्या करेंगे, फाइव का क्या करेंगे, square करेंगे, मीन्स ट्वेंटी फाइव, ये हमेशा ट्वेंटी फाइव रहेगा, और प्लस कर देंगे ये नाइन, उसके बाद इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे हंड्रेड से, उसके बाद क्या करेंगे, प्लस कर देंगे नाइन का square, मतलब कि यहाँ ऐड करेंगे तो क्या होगा, ट्वेंटी फाइव में यदि नाइन ऐड करेंगे तो मिलेगा थर्टी फोर, और डबल जीरो है यहाँ पर तो डबल जीरो बढ़ा दीजिए, प्लस नाइन नाइन क्या होता है, एट्टी वन होता है, इन दोनों को ऐड कर दीजिए, मिल जाएगा आपको थर्टी फोर और eight one, this is your number three four eight one.
ठीक है तो इसमें आपको इनफ प्रैक्टिस करना पड़ेगा। जैसे मैं मान लीजिए कि एक और करता हूँ फिफ्टी वन मान लीजिए करता हूँ तो क्या करना पड़ेगा? फाइव का square करिए ट्वेंटी फाइव में वही वन कर दीजिए वन को ऐड कर दीजिए, फिर मल्टीप्लाई कर दीजिए हंड्रेड से, फिर प्लस कर दीजिए वन का square वन जो है यहाँ पर यूनिट्स प्लेस का जो डिजिट है उसका square करके ऐड कर दीजिए। तो वन का square तो वन ही रहेगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा? ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा, twenty six double zero plus one तो इसमें ऐड करेंगे तो क्या मिलेगा? टू सिक्स ज़ीरो वन मिलेगा। तो इसके फिफ्टीन फिफ्टी वन का square क्या होता है? Two thousand six hundred one. ऐसे ही आप चाहें जिसका निकालना चाहें fifty two, fifty three, fifty four, fifty five, fifty six सबका निकाल सकते हैं। तो ये केवल उसके लिए है जो फाइव ए के फॉर्म में रहेंगे। ओके, चलिए पढ़ते हैं next rule, rule number five. Okay, rule number five, इसमें क्या करना है? When the number is a three digit number five A B, मतलब फाइव ए बी के फॉर्म में हो, मतलब कि फाइव जो है थाउजेंड्स प्लस का नंबर है, सॉरी हंड्रेड्स प्लस का नंबर है, और ए जो है टेंस प्लेस और बी जो है यूनिट्स प्लेस, तब कैसे करेंगे? जैसे मान लीजिए आपको दे दे फाइव हंड्रेड फोर, इसका square करना है, तो रूल ये है यहाँ पर, ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ पे फाइव को जो है हम लिखेंगे टू फाइव लिखेंगे, लेकिन ये ट्रिपल जीरो मतलब थ्री डिजिट का नंबर है, तो टू हंड्रेड फिफ्टी में ऐड करेंगे, ये जो दो डिजिट से बनने वाला जो नंबर है इसको ऐड कर देंगे, मतलब कि प्लस फोर कर देंगे। एक्चुअली यहाँ पे ट्वेल्व होता तो ट्वेल्व करते, फोर्टीन होता तो फोर्टीन करते, ठीक है, फोर है तो फोर करेंगे, और इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे। अब वन हंड्रेड से करते थे ना वहाँ पे जब रहता था दो डिजिट का, अब करेंगे यहाँ पर वन थाउजेंड से, फिर प्लस कर देंगे जो यहाँ पे फोर बना हुआ है इसका square से ऐड कर देंगे। क्या बनेगा यहाँ पर, देखिए यहाँ पर ऐड करेंगे तो मिलेगा टू हंड्रेड फिफ्टी फोर, और ये जीरो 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 तीन बार ऐड कर लेंगे, प्लस फोर फोर क्या होता है सिक्सटीन होता है, ऐड करेंगे तो क्या मिलेगा टू फाइव फोर और एक जीरो और वन सिक्स, ये मिल जाएगा नंबर। अब ऐसे ही यदि मान लीजिए करते हैं फाइव हंड्रेड ट्वेंटी सेवन का, ठीक है, square, ध्यान दीजिएगा पहले पहले क्या करना पड़ेगा, फाइव का square कर लीजिए टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव और टू फिफ्टी कर लीजिए इसको, मतलब टू फिफ्टी लिखिए यहाँ पर और प्लस कर दीजिए जो बचा हुआ नंबर है ट्वेंटी सेवन, और इसमें मल्टीप्लाई कर लीजिए वन थाउजेंड से, प्लस कर दीजिए ट्वेंटी सेवन जो है यहाँ पर ट्वेंटी सेवन का square, क्या मिल जाएगा यहाँ पर देखिए two fifty plus twenty seven कितना मिलेगा, सेवन सेवन, ये सेवन जीरो सेवन सेवन हो गया और टू फाइव सेवन हो गया और फिर टू हो जाएगा, तो टू हंड्रेड सेवेंटी सेवन मिल गया और ये ट्रिपल जीरो लगा दीजिए यहाँ पर, प्लस ट्वेंटी सेवन का square कितना होता है, ये होता है सेवन टू नाइन। अब यहाँ पे ऐड करेंगे तो देखिए तीन जीरो है ही यहाँ पर ऑलरेडी, ये थ्री जीरो जो है यहाँ पे आ जाएगा, मीन्स टू सेवन सेवन, और ये तीन नंबर जो है इस थ्री जीरो के पास आ जाएंगे, मतलब सेवन टू नाइन आ जाएगा। ये आपका हो गया आंसर इसका square.
तो ये आपका एक नंबर है। इसके लिए प्रैक्टिस कर सकते हैं 500 से लेकर के जो भी 600 के बीच में 500 और 600 के बीच में जितने भी नंबर्स हैं, उन सबका आप square निकाल सकते हैं इस तरीके से। ओके चलते हैं अब last one and the rule number six. Okay rule number six when the number is closer to hundred जब कोई नंबर हंड्रेड के आसपास होता है तो उसका square कैसे करेंगे? फास्टर जैसे मान लीजिए यहाँ पर दे दिया 96 का square तो यहाँ पर करते क्या है कि 96 को ऐसे लिखते हैं। 96 और नीचे लिखते हैं 96 इनको मल्टीप्लाई करना है राइट और यहाँ पर 100 से कितना कम है वो आगे लिखते हैं। क्या कितना कम है? माइनस फोर यहाँ लिखेंगे माइनस फोर राइट अब क्या करना है कि इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लीजिए। तो minus four into minus four कितना हो जाएगा? खैर मतलब केवल नंबर को ही हमें मल्टीप्लाई करना है। फोर फोर जा सिक्सटीन तो दो डिजिट आ गया यहाँ पे सिक्सटीन लिख दीजिए। उसके बाद ये माइनस फोर जो है, इसको इधर माइनस कर दीजिए। मीन्स नाइन्टी सिक्स में से माइनस कर दीजिए, या फिर इसमें से माइनस करिए, किसी में से माइनस कर सकते हैं। तो नाइन्टी सिक्स में से यदि माइनस करेंगे फोर तो मिलेगा नाइन्टी टू और यही आपका square है। देखिए बहुत आसान है, है कि नहीं? देखिए यदि आपको करना है नाइन्टी लेट सपोज़ नाइन्टी एट तो देखना पड़ेगा कि ये कितना हंड्रेड से कम है। तो दो कम है माइनस टू नाइन्टी एट और दो कम कर दीजिए यहाँ पर, या फिर एक ही बार लिख करके square कर देंगे तब भी हो जाएगा। जैसे मैं ये कहूँ कि इसको आप ऐसे कर लीजिए, केवल ये देखिए कि कितना कम है हंड्रेड से, तो आपको मिल गया कि ये टू कम है। क्या करना है, टू का square कर दीजिए, मिलेगा फोर, तो हमें जीरो फोर लिखना है, मतलब कि दो डिजिट का नंबर मिलेगा यहाँ पे, ठीक है, जीरो फोर। यदि फोर मिला केवल तो जीरो फोर कर देंगे। उसके बाद दो माइनस दो को मतलब कि यहाँ घटा दीजिए नाइन्टी एट में से, मिलेगा नाइन्टी सिक्स, तो आपका ये आंसर हो गया, ये square हो गया इसका, नाइन्टी एट का square. अब यदि मान लीजिए आपको करना है वन हंड्रेड सिक्स का square, ठीक है, तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, वन हंड्रेड सिक्स लिखिए और देखिए कि ये हंड्रेड से कितना ज़्यादा है, तो हंड्रेड से ये सिक्स ज़्यादा है, राइट, प्लस सिक्स। तो अब करना क्या है, सिक्स का square कर दीजिए, कितना मिलेगा, थर्टी सिक्स, राइट। सिक्स का हमने square किया, थर्टी सिक्स मिल गया। उसके बाद इस सिक्स को इसमें ऐड कर देंगे, मतलब one hundred one hundred six में सिक्स को ऐड कर दीजिए, क्या मिलेगा, वन हंड्रेड ट्वेल्व। ये हो गया आपका square हो गया वन हंड्रेड सिक्स का, ठीक है, ये ओके, ठीक है। यदि हम थोड़ा सा बड़ा नंबर लेते हैं, जैसे मान लीजिए वन हंड्रेड ले लिए ट्वेल्व, इसका करना है square, क्या करेंगे, इसको भी ठीक वैसे करना है, इसको पहले ब्रेक कर लीजिए, वन हंड्रेड ट्वेल्व को ऐसे लिख लीजिए, वन हंड्रेड ट्वेल्व जो है कितना हंड्रेड से ज़्यादा है, तो प्लस ट्वेल्व ज़्यादा है। अब जो है ट्वेल्व का square कर दीजिए और यहाँ रख दीजिए, ट्वेल्व का square करेंगे तो मिलेगा वन फोर्टी फोर, लेकिन आपको केवल लिखना है फोर्टी फोर ही, और वन जो है कैरी ओवर की तरफ आगे बढ़ जाएगा, मतलब कि वन को नीचे लिख दीजिए।
और आगे बढ़ेगा तो क्या करेंगे फिर, देखिए ट्वेल्व को इसमें ऐड कर देते हैं, है कि नहीं? अगली बार क्या करते हैं, ट्वेल्व को ऐड करेंगे इसमें, तो वन हंड्रेड ट्वेल्व में यदि ट्वेल्व ऐड करेंगे तो मिलेगा वन हंड्रेड ट्वेंटी फोर, और वन हंड्रेड ट्वेंटी फोर में ये जो कैरी ओवर वन है वो ऐड कर देंगे तो मिल जाएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, मतलब ये हटा देंगे अब, मिलेगा one two five four four, इसका हो जाएगा आंसर। क्लियर? मतलब कि जब हंड्रेड के क्लोज रहेगा तभी करेंगे ऐसा, और तभी सिंपल और जल्दी हो जाएगा। तो ये रहे आपके six shortcut rules to find the square of a number. तो इसमें से जो पहला और दूसरा जो रूल था वो किसी भी नंबर में अप्लाई हो जाएगा, उसमें कोई मतलब स्पेसिफिसिटी नहीं है कि मतलब कि कोई स्पेसिफिक नंबर में ही अप्लाई होगा, किसी में अप्लाई कर सकते हैं, फर्स्ट एंड सेकंड। बट जो जो आगे के फोर रूल्स हैं उसके लिए स्पेसिफिक नंबर होना चाहिए। ओके, तो होप कि आपको समझ में आ गया होगा। कुछ शॉर्टकट रूल्स आपको प्रैक्टिस करने पड़ेंगे। एक बात ध्यान रखिएगा कि इन सभी रूल्स का जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे, जितना ज़्यादा आप यूज करेंगे अपनी लाइफ में, उतनी ज़्यादा आपके ब्रेन में वो इंटरनलाइज हो जाएगा और उतने ही अच्छे से आप यूज कर पाएंगे। और यदि आप केवल पढ़ करके छोड़ दिए ऐसे ही और प्रैक्टिस में नहीं लाए तो कोई इनका फ़ायदा नहीं होगा, ये समझ लीजिए। Thank you so much for watching, bye.